जीआईटी की ऑनलाइन क्लास में आप लोगों का एक बार पुनः स्वागत है। अभी हम लोग compound Journal Entry की एक सीरीज देख रहे हैं। लास्ट चार क्वेश्चन को मैंने लास्ट क्लास में आपको बताया था। आज उसके आगे का क्वेश्चन हम सॉल्व करवा रहे हैं जो आप लोगों को होमवर्क में दिया गया था। आप लोग अपनी कॉपीज को मैच करा लीजिए कितना क्वेश्चन आपका सही है और कितना गलत है। तो ये फोर तक हमने पहले सॉल्व करा रहे, यहाँ तक हो गया था ना। अब इसके आगे का देखना है। देखिए फिफ्थ अप्रैल में हम लोगों का ट्रांजेक्शन दे रखा है, purchase goods worth rupees six thousand, यानी छह हजार रुपए का गुड्स खरीदा from Usha and company, Usha and company से, and paid half the amount in cash, और तीन हजार रुपए का पेमेंट हमने कैश से किया। बाकी तीन हजार रुपए क्या हो गया, हमारे ऊपर बाकी रहेगा। हमने उषा एंड कंपनी से छह हजार रुपए का परचेज किया और जो उसका हाफ अमाउंट है तीन हजार रुपए, वो हमने कैश में पे किया और बाकी पैसा हमारे ऊपर ड्यू। इसकी एंट्री हमें करना है। तो देखिए चूंकि इसमें परचेज और गुड्स ये दोनों चीजें साथ में आ रही हैं, परचेज गुड्स दोनों चीजें साथ में आ रही हैं, इसलिए जो पहला खाता हमारा बनेगा वो बनेगा परचेज का अकाउंट। जो पहला अकाउंट हमारा बनेगा वो होगा परचेज का। परचेज को जब हम चेक करेंगे तो यह एक प्रकार का नॉमिनल अकाउंट है और नॉमिनल अकाउंट के रूल के हिसाब से परचेज प्रकार का खर्च होता है, एक्सपेंस होता है, और एक्सपेंस के खाते को हम करते हैं डेबिट, इसलिए हम यहाँ पे करेंगे परचेज अकाउंट को डेबिट, पहला। दूसरा चीज, ठीक है, हम कैश पेमेंट कितना कर रहे हैं, हाफ, तो दूसरा प्रभाव किस पर पड़ेगा, कैश के अकाउंट पर। तो दूसरा अकाउंट हम बनाएंगे कैश का अकाउंट। अब हम ये चेक करेंगे कैश हमारा पर्सनल है, रियल है या नॉमिनल है। कैश एक प्रकार का रियल अकाउंट है। अब हम ये देखेंगे कैश बिजनेस में आ रहा है या जा रहा है, कैश बिजनेस में आ रहा है या जा रहा है। हम पेमेंट करें नहीं, कैश बिजनेस से जा रहा है। जाने वाली चीज को हम करते हैं क्रेडिट, इसलिए हम यहाँ पर करेंगे कैश के अकाउंट को क्रेडिट, तो हो जाएगा हमारा कैश अकाउंट क्रेडिट। ठीक है, दो चीज हो गया। तीसरा, जो पैसा हमारे ऊपर बाकी रह रहा है उसके लिए हम उषा एंड कंपनी का भी अकाउंट बनाएंगे, क्योंकि छह हजार का परचेज किया हमने, तीन हजार रुपये पे किया, तीन हजार रुपये अभी हमारे ऊपर ड्यू रह रहा है, तो प्रभाव किस पर पड़ेगा, उषा एंड कंपनी के अकाउंट पर। तो तीसरा हमारा अकाउंट बनेगा उषा एंड कंपनी पर।
ठीक है, यह एक प्रकार का फर्म है और फर्म का खाता होता है हमारा पर्सनल अकाउंट, और पर्सनल में देने वाला है, देने वाले को हम करते हैं क्रेडिट, क्योंकि इसने हमें छह हजार रुपए का गुड्स दिया है, इसलिए हम इसको करेंगे क्रेडिट। बात समझ में आ रहा ना? चलिए अमाउंट भरते हैं। परचेज कितने का किया? छह हजार रुपए का, तो इसके आगे हम भर देंगे छह हजार रुपए। हमने कैश में पेमेंट कितना किया? तीन हजार का, इसके आगे हम भर देंगे तीन हजार रुपए। और कितना पैसा उषा कंपनी का हमारे ऊपर बाकी है? तीन हजार रुपए। तीन हजार रुपए हम यहाँ उषा के खाते को क्रेडिट कर। बात समझ में आया? डेबिट का टोटल अमाउंट हो गया छह हजार रुपए और क्रेडिट का भी टोटल हो गया छह। इसको मैच करा लीजिए, देखिए किसका सही है किसका गलत। कितने लोगों का सही है ये? एक दो तीन चार पांच छह, बस। हाँ, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। Sold goods to Ariel and company rupees eight thousand and Wheel and company seven thousand. हमने आठ हजार रुपए का सेल किया एरियल एंड कंपनी को और सात हजार का सेल किया व्हील एंड कंपनी को। तो पहला हमारा खाता बनेगा एरियल एंड कंपनी का। हम चेक करेंगे तो एक प्रकार का फर्म है और फर्म का जो खाता होता है वो कैसा होता है? पर्सनल अकाउंट। और पर्सनल में हम उस, हम एरियल को सेल कर रहे हैं, यह रिसीवर है, पाने वाला है, और पाने वाले को करते हम लोग डेबिट, इसलिए हम एरियल एंड कंपनी को डेबिट करेंगे। दूसरा हमारा अकाउंट बनेगा व्हील एंड कंपनी का, यह भी रिसीवर है, हम इसको भी करेंगे डेबिट। ये भी एक प्रकार का पर्सनल अकाउंट है और पर्सनल में क्या है? पाने वाला है, पाने वाले को हम करेंगे डेबिट। तीसरा जो अकाउंट बनेगा वो हमारा बनेगा सेल्स का। तीसरा बनेगा सेल्स का, उधर चौथे नंबर में, उसमें नहीं, लास्ट में इधर बाहर से जाके देखो। और तीसरा हमारा जो बनेगा वो होगा सेल्स का, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सेल्स अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, क्रेडिट करेंगे सेल्स अकाउंट। चलिए अमाउंट भरिए। हमने एरियल को कितने का सेल किया? आठ हजार, तो आठ हजार यहाँ भर दिया। व्हील को कितने का सेल किया? सात हजार यहाँ भर दिया। टोटल सेल कितने का किया? पंद्रह हजार। हो गया। तो एरियल डेबिट होगा सात हजार से, व्हील डेबिट होगा हमारा, एरियल डेबिट होगा आठ हजार से, व्हील डेबिट होगा सात से, और सेल्स क्रेडिट होगा टोटल पंद्रह हजार से। बात समझ में आ रहा ना? आप लोग म्यूट कर लीजिए अपने आप को।
नहीं ठीक बा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग चलते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोगों का है rupees twelve thousand five hundred, बारह हजार पांच सौ received from Krishna and allowed him discount five hundred. हमें कृष्णा से साढ़े बारह हजार रुपये मिल रहा है और हम उसको पांच सौ रुपए का डिस्काउंट दे रहे हैं। ठीक है, यानी हमें कृष्णा से मिलना चाहिए था कितना, तेरह हजार रुपए। हमें टोटल कृष्णा से कितना लेना था, तेरह हजार रुपए, लेकिन कृष्णा केवल हमको बारह हजार पांच सौ दे रहा है और पांच सौ का हम उसको डिस्काउंट अलाउड कर दे रहे हैं। बात समझ में आ रहा ना? हमें कृष्णा से मिलना था तेरह हजार रुपए, लेकिन कृष्णा को, को कृष्णा ने हमको दिया कितना, साढ़े बारह हजार रुपए, और पांच सौ रुपए हमने कृष्णा को डिस्काउंट अलाउड कर दिया, दे दिया डिस्काउंट। तो चलिए इसमें खाता बनाते हैं। सबसे पहला अकाउंट हम बनाएंगे कृष्णा का। कृष्णा क्या है, एक पर्सन है, और किसी पर्सन का जो खाता होता है वो पर्सनल अकाउंट होता है। और पर्सनल में कृष्णा से पैसा में रिसीव हो रहा है तो कृष्णा हो गया देने वाला, और देने वाले को करते हैं हम लोग क्रेडिट, इसलिए हम यहाँ क्रेडिट करेंगे कृष्णा के अकाउंट को। ठीक है, दूसरा चीज, डिस्काउंट हमें मिल रहा है, डिस्काउंट हम दे रहे हैं, तो हम डिस्काउंट के खाते को क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे डिस्काउंट हम कृष्णा को दे रहे हैं, तो खाता कौन सा बनेगा, डिस्काउंट अलाउड। यहाँ खाता बनेगा डिस्काउंट अलाउड। हम चेक करेंगे, अगर हम किसी को डिस्काउंट देते हैं तो डिस्काउंट एक प्रकार का मेरा क्या होता है, लॉस। अगर हम किसी को डिस्काउंट दे रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, उसमें हमारा लॉस हो रहा है। और नॉमिनल अकाउंट का रूल ये कहता है कि सभी एक्सपेंस और लॉस के खाते को करिए डेबिट, इसलिए हम यहाँ डिस्काउंट वाले खाते को करेंगे डेबिट। बात समझ में आ रहा ना? दो चीज हो गया। तीसरा, हमें कृष्णा से साढ़े बारह हजार रुपए कैश मिल रहा है, तो कैश एक रियल अकाउंट है, बिजनेस में आ रहा है, आने वाली चीज को हम करते हैं डेबिट, इसलिए हम यहाँ पर करेंगे कैश के अकाउंट को डेबिट। बात समझ में आ रहा ना? कृष्णा देने वाला है, देने वाले को करते हैं क्रेडिट। हम डिस्काउंट दे रहे हैं, डिस्काउंट एक प्रकार का लॉस है, लॉस को करते हैं डेबिट। और कैश एक रियल अकाउंट है, बिजनेस में आ रहा है, इसलिए हम इसको करते हैं डेबिट। अब इसमें देखिए तीन खाते प्रभावित हो रहे हैं और तीनों अलग अलग हैं।
तीन खाते बन रहे हैं और तीनों क्या है, अलग अलग है। एक खाता हमारा जो है पर्सनल का है और एक खाता हमारा रियल का है और एक खाता हमारा नॉमिनल का है। तीन खाते हैं, तीनों अलग अलग टाइप के हैं, एक पर्सनल, दूसरा नॉमिनल और तीसरा रियल। कौन सा डेबिट हो रहा, क्रेडिट हो रहा, समझ में आ रहा ना? अब हम यहाँ अमाउंट भरेंगे। कृष्णा से हमें पाना कितना था, तेरह हजार रुपए, तो यहाँ भर देंगे तेरह हजार रुपए। हमने कृष्णा को डिस्काउंट कितना दिया, पांच सौ रुपए, पांच सौ यहाँ भर देंगे। कृष्णा से मिला कितना, बारह हजार पांच सौ, बारह हजार पांच सौ हम यहाँ पे भर देंगे। ये किसका किसका सही था? एक दो तीन, ए दो हाथ उठा रहे तो एक ही है, तीन तीन चार। बाकी लोग क्या है, क्यों गलत हो रहा है? आपने बनाया नहीं था या बनाने के बाद गलत हो गया? क्यों बनाए ही नहीं थे, गलत हो गया? वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट, आठ अप्रैल rupees twenty thousand paid to Mohan. हम मोहन को बीस हजार रुपए का पेमेंट दे रहे हैं and receive discount of rupees one thousand, और एक हजार रुपए का डिस्काउंट प्राप्त कर रहे हैं। इसका मतलब हमें मोहन को इक्कीस हजार रुपए देना था और हमने मोहन से बोला कि मोहन भैया हमसे बीस हजार रुपए ले लीजिए और एक हजार रुपए का डिस्काउंट हमें दे दीजिए, हिसाब बराबर कर दीजिए। बात समझ में आ रहा ना? कुछ ऐसा ही हुआ होगा। तो पहला प्रभाव हमारा पड़ेगा मोहन के अकाउंट पर। मोहन को जो हम चेक करेंगे तो मोहन हमारा एक प्रकार का क्या है, पर्सनल अकाउंट है। पर्सनल हमें ये देखना होगा ये देने वाला है या पाने वाला है। हम मोहन को पैसा दे रहे हैं, rupees twenty thousand paid to Mohan, Mohan को पैसा दे रहे हैं, मोहन पाने वाला है और पाने वाले खाते को हम करते हैं डेबिट, इसलिए मोहन के अकाउंट को हम कर लेंगे डेबिट। पहला चीज। दूसरा चीज, हमें डिस्काउंट रिसीव हो रहा है तो एक खाता हम बना लेंगे डिस्काउंट रिसीव्ड का, डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट। अब हम ये देखेंगे ये डिस्काउंट जो रिसीव हो रहा है ये हमारे लिए इनकम है एक्सपेंस? इनकम है। अगर हमें डिस्काउंट मिलेगा तो हमारा इनकम है ना, प्रॉफिट है एक प्रकार का। और इनकम और प्रॉफिट के खाते को करते हैं क्रेडिट, इसलिए हम इसको करेंगे क्रेडिट।
बात समझ में आ रहा है? तीसरा चीज, हम कैश का पेमेंट कर रहे हैं, तो कैश एक रियल अकाउंट है और बिजनेस से जा रहा है, जाने वाली चीज को करते हैं क्रेडिट, इसलिए हम यहाँ पे करेंगे कैश को क्रेडिट, इसलिए हम यहाँ पे कैश को क्रेडिट करेंगे। बात समझ में आ रहा है ना? चलिए, मोहन को पै, कितना पैसा देना था? इक्कीस हजार, तो इक्कीस हजार रुपये हमने यहाँ भर दिया। ठीक, हमने मोहन को दिया कितना? बीस हजार, तो बीस हजार रुपये हम यहाँ भर दिए। डिस्काउंट कितना मिला? एक हजार रुपए का, एक हजार रुपये यहाँ हो जाएगा। बात समझ में आ रहा ना? मोहन का अकाउंट डेबिट होगा इक्कीस हजार से, कैश क्रेडिट होगा बीस हजार से, और डिस्काउंट रिसीव का खाता क्रेडिट होगा एक हजार से। तो क्रेडिट का टोटल बैलेंस हो गया इक्कीस और डेबिट का बैलेंस हो गया इक्कीस। कितने लोगों का सही था ये? तीन तीन छह दो आठ लोग, बस सात आठ लोगों का क्वेश्चन सही हो रहा है, बाकी लोगों का गलत हो जा रहा है। हाँ
बीस हजार में डिस्काउंट है।
नहीं, बीस हजार हमने दिया और हमें एक हजार रुपये का डिस्काउंट मिला, इसका मतलब हमें देना कितना था? इक्कीस हजार, टोटल इक्कीस देना था। हमने उनसे कहा कि सिर्फ बीस ले लीजिए और हमारा हिसाब बराबर कर दिए, एक हजार रुपये हमको डिस्काउंट दे दीजिए। बात समझ में आया? वही कहानी है इसमें। चलिए next, rupees twenty thousand deposited into PNB bank. हम पीएनबी में बीस हजार रुपए जमा कर रहे हैं and ten thousand deposit into SBI, और दस हजार रुपए जमा कर रहे हैं कहाँ? एसबीआई में। बीस हजार रुपए डिपॉजिट कर रहे हैं पीएनबी में और दस हजार रुपए डिपॉजिट कर रहे हैं एसबीआई में। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहला प्रभाव पड़ेगा पीएनबी के अकाउंट पर। पीएनबी किस तरह का अकाउंट है? पर्सनल। पीएनबी एक बैंक है, बैंक का खाता होता है पर्सनल। पर्सनल में ये पाने वाला है। हम पीएनबी में पैसा जमा कर रहे हैं, पीएनबी रिसीवर है और रिसीवर के खाते को हम करते हैं डेबिट, इसलिए हम यहाँ पीएनबी के अकाउंट को करेंगे डेबिट। पहला चीज। दूसरा चीज, हम पैसा कहाँ पे जमा कर रहे हैं? एसबीआई में भी जमा कर रहे हैं। एसबीआई भी एक पर्सनल अकाउंट है और पाने वाले का अकाउंट होता है डेबिट, इसलिए हम यहाँ पे कर देंगे एसबीआई के अकाउंट को डेबिट। ठीक है, दो अकाउंट हमारा बन गया, एक पीएनबी का और दूसरा हमारा बन गया एसबीआई का। हो गया। अच्छा, अगर पीएनबी में हम पंद्रह हजार, पीएनबी में बीस हजार और एसबीआई में दस हजार जमा करेंगे तो प्रभाव किस पर पड़ेगा? कैश पर। कैश एक रियल अकाउंट है, बिजनेस से जा रहा है, जाने वाली चीज को करते हैं क्रेडिट, इसलिए कैश के अकाउंट को हम यहाँ पे करेंगे क्रेडिट।
ठीक है, कैश एक रियल अकाउंट है, बिजनेस से जा रहा है, जाने वाली चीज को हम करते हैं क्रेडिट, इसलिए हम कैश के अकाउंट को करेंगे यहाँ पर क्रेडिट। चलिए अमाउंट भरिए। पीएनबी में कितना जमा किया? बीस हजार, तो यहाँ हम भर देंगे बीस हजार रुपए। एसबीआई में कितना जमा किया? दस हजार। तो टोटल कैश पर प्रभाव कितना पड़ेगा? तीस हजार से। बात समझ में आ रहा ना? टोटल कैश पर प्रभाव कितना पड़ा? तीस हजार। तीस हजार रुपये हम यहाँ भर देंगे। पीएनबी अकाउंट डेबिट बीस हजार से, एसबीआई अकाउंट डेबिट दस हजार से, और कैश क्रेडिट होगा तीस, क्योंकि टोटल तीस हजार रुपये हम जमा कर रहे हैं, हमारे बिजनेस से तीस हजार रुपये कैश जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह अप्रैल का। यहाँ पे rupees ten thousand withdrawn from PNB, हम पीएनबी से दस हजार रुपये निकाल रहे हैं, विड्रॉल कर रहे हैं, ठीक है, और पांच हजार रुपये निकाल रहे हैं एसबीआई से। अगर पीएनबी से हम दस हजार और एसबीआई से पांच हजार निकालेंगे तो टोटल हमारे बिजनेस में कैश आ जाएगा पंद्रह हजार। बात समझ आया? हमने पीएनबी से दस हजार निकाल लिया, एसबीआई से पांच हजार निकाल लिया, यानी हमारे बिजनेस में कैश कितना आ गया? पंद्रह हजार। ठीक, चलिए खाते को बनाते हैं हम लोग। सबसे पहला खाता हमारा बनेगा पीएनबी का। पीएनबी एक प्रकार का पर्सनल अकाउंट है। अब हम क्वेश्चन ये पूछेंगे देने वाला या पाने वाला? देने वाला है। पीएनबी से पैसा हम निकाल रहे हैं, ये देने वाला है। देने वाले के खाते को हम करते हैं क्रेडिट, इसलिए हम करेंगे यहाँ पर क्रेडिट। दूसरा चीज एसबीआई, यह भी एक प्रकार का पर्सनल अकाउंट है और इसमें से भी पैसा हम निकाल रहे हैं, ये भी देने वाला है, देने वाले को करते हैं हम लोग क्रेडिट। तो दूसरा प्रभाव पड़ेगा हमारे एसबीआई के अकाउंट पर और ये भी एक प्रकार का पर्सनल अकाउंट। ठीक है, तो पीएनबी का अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, एसबीआई का भी अकाउंट हमारा क्रेडिट हो जाएगा। ठीक, चलिए तीसरी चीज, तीसरा प्रभाव पड़ेगा हमारे कैश पर, क्योंकि कैश एक रियल अकाउंट है और बिजनेस में आ रहा है। कैश एक रियल अकाउंट है, बिजनेस में आ रहा है, आने वाली चीज को करते हैं हम लोग डेबिट, इसलिए हम कैश को यहाँ पर करेंगे डेबिट। तो हमने कर दिया कैश को यहाँ पर डेबिट। चलिए अमाउंट भरिए। ठीक, अमाउंट यहाँ पे भरिए। सबसे पहले देखिए पीएनबी से कितना निकाला है? दस हजार, तो पीएनबी के सामने हम भर देंगे दस हजार रुपए। एसबीआई से कितना निकाल रहे हैं? पांच हजार, तो पांच हजार हम यहाँ भर देंगे। टोटल कैश कितना निकाल रहे हैं? पंद्रह हजार यहाँ भर देंगे। बात समझ में आ रहा ना? चलिए नेक्स्ट नोट कर लीजिए इसे। आंसर लिख रहे हैं आप लोग?
तो आठ तक तो होमवर्क में दिया गया, तो उसके बाद वाला आंसर नोट कर लीजिए। देखिए अब है twelfth April, sold goods of rupees sixty thousand to Vimal enterprises and receive fifty percent due amount by cash. यानी हमने विमल को साठ हजार रुपए का सेल किया और उसका फिफ्टी परसेंट अमाउंट हमें कैश में रिसीव हो रहा है, तो कैश कितना मिलेगा? तीस हजार। और फिफ्टी परसेंट अमाउंट विमल पर क्या है? ड्यू है, बकाया है। हमने विमल को साठ हजार का सेल किया, विमल ने हमने केवल तीस हजार रुपए दिए और तीस हजार रुपए विमल पर अभी भी बाकी। तो कौन कौन सा खाता बनेगा? सबसे पहला अकाउंट हम बना लेंगे सेल्स का। ठीक, सेल्स एक प्रकार का नॉमिनल अकाउंट है और नॉमिनल में इनकम है, इनकम के खाते को करते हैं क्रेडिट, इसलिए सेल के अकाउंट को हम करेंगे क्रेडिट। दूसरा, दूसरा प्रभाव हमारा पड़ेगा, हमें कैश मिला फिफ्टी परसेंट, तो कैश एक रियल अकाउंट है, बिजनेस में आ रहा है, आने वाली चीज को हम करते हैं डेबिट, इसलिए हम यहाँ पर करेंगे कैश को डेबिट। तीसरा जो है, तीस हजार रुपए विमल पर ड्यू है, तीस हजार रुपए क्या है? विमल पर ड्यू है, विमल पे बकाया है, इसलिए हम इस बकाया अकाउंट को भी इंटरप्राइजेस, ठीक है, तीसरा अकाउंट हमारा बनेगा विमल इंटरप्राइजेस। चलिए चेक करते हैं, सेल कितने का किया? साठ हजार, तो साठ हजार यहाँ भर दिए। कैश कितना मिला? फिफ्टी परसेंट यानी तीस हजार, और विमल पे अभी भी बाकी कितना है? तीस हजार, तीस हजार रुपये यहाँ भर देंगे। ठीक है, चलिए इसे भी नोट कर लीजिए आप लोग। ये रुक के दो क्वेश्चन और बता दे रहे हैं, फिर लिखिए। फिर है sold goods of rupees thirty thousand against cheque allowing two percent discount, यानी हमने किसी कस्टमर को सेल किया तीस हजार का और उसने उसके लिए हमें क्या दिया? एक चेक दे दिया। उसका पेमेंट कैसे किया? चेक से, और हमने दो हजार का डिस्काउंट भी दे दिया, सॉरी दो परसेंट का। यानी अगर हम सौ रुपए का सेल करेंगे हमें चेक कितने रुपए का मिलेगा? अट्ठानवे का, क्योंकि दो परसेंट हम क्या कर रहे हैं? डिस्काउंट दे रहे हैं। बात समझ में आ रहा ना? तो सबसे पहले इसमें कौन कौन सा खाता बनेगा? सबसे पहला खाता हमारा बनेगा सेल्स का। सेल्स हमारे बिजनेस के लिए प्रकार का इनकम है, इनकम के खाते को करते हैं क्रेडिट, इसलिए सेल्स के अकाउंट को करेंगे क्रेडिट। कितने रुपए से? तीस हजार से। दूसरा, हमें चेक से पैसा मिल रहा है, अब इस चेक को हम बैंक में लगाएंगे तो पाने वाला कौन हो जाएगा? बैंक। और बैंक के खाते को हम करेंगे डेबिट, यहां हम डेबिट कर देंगे बैंक के अकाउंट। ठीक है, बात समझ में आ रहा ना? तीसरा, हम डिस्काउंट भी दे रहे हैं, तो तीसरा अकाउंट हमारा बनेगा डिस्काउंट अलाउड का। डिस्काउंट बिजनेस के लिए एक प्रकार का लॉस होता है, लॉस को करते हैं डेबिट, इसलिए हम यहाँ पर करेंगे इसको डेबिट। ये हो जाएगा हमारा डिस्काउंट अलाउड। ठीक है, हमने सेल कितने का किया? तीस हजार रुपए का, और हमें डिस्काउंट हमने कितना दिया? दो परसेंट, तो तीस हजार का दो परसेंट कितना हो जाएगा? छह सौ रुपए। तो छह सौ रुपए हमारा डिस्काउंट हो गया। अगर तीस हजार का हमने सेल किया और सामने वाले को छह सौ रुपए का डिस्काउंट दिया तो हमें चेक कितने रुपए का देगा? उनतीस हजार चार सौ रुपए। बस, बात समझ में आ रहा ना? तो हमारा सेल हो जाएगा क्रेडिट तीस हजार रुपए से, बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा उनतीस हजार चार सौ से, और डिस्काउंट अलाउड का अकाउंट जो है डेबिट हो जाएगा छह सौ रुपए से। चलिए next, purchase goods of costing rupees one lakh, एक लाख रुपए का गुड्स परचेज कर रहे हैं एंड रिसीव डिस्काउंट टेन परसेंट, और उस पर हमें दस परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, तो छूट कितना मिला? दस हजार का। एक हजार का दस परसेंट दस हजार का। तो चूंकि परचेज गुड्स और दोनों वर्ड साथ में आया है, इसलिए पहला हमारा खाता बनेगा परचेज का। अब हम चेक करेंगे परचेज हमारा पर्सनल है, रियल है या नॉमिनल। नॉमिनल, नॉमिनल में भी परचेज क्या है? एक्सपेंस है, खर्च है, खर्चों को करते हैं डेबिट, इसलिए हम यहाँ पर करेंगे परचेज के अकाउंट को डेबिट। तो परचेज को डेबिट कर देंगे एक लाख रुपए से। नेक्स्ट, ठीक है, हमने पेमेंट कितना किया होगा? दस परसेंट घटा के नब्बे हजार रुपए का। तो कैश एक रियल अकाउंट है, बिजनेस से जा रहा है, कैश एक रियल अकाउंट है, बिजनेस से जा रहा है, जाने वाली चीज को हम करते हैं क्रेडिट, हम यहाँ बना देंगे कैश अकाउंट क्रेडिट। तीसरा चीज है, हमें डिस्काउंट भी मिल रहा है, हमें क्या है यहाँ पे डिस्काउंट भी मिल रहा है, तो तीसरा खाता हमारा बनेगा डिस्काउंट का। एक जगह यहाँ थोड़ा सा बनाए, तो तीसरा अकाउंट हमारा बनेगा डिस्काउंट। तो एक खाता हम और बना लेंगे डिस्काउंट रिसीव का। डिस्काउंट मिलना एक प्रकार का हमारा प्रॉफिट होता है, इसलिए इसको हम करेंगे क्रेडिट। तो हमारा हो जाएगा डिस्काउंट रिसीव अकाउंट। चलिए अमाउंट भरते हैं। टोटल परचेज कितने का किया? एक लाख का, तो यहाँ भर देंगे एक लाख। कैश कितना दिया होगा? नब्बे हजार, क्योंकि दस परसेंट हमको डिस्काउंट मिल रहा है, इसलिए कैश कितना दिया? नब्बे हजार। डिस्काउंट कितने का मिला? दस हजार, तो दस हजार रुपये यहाँ भर देंगे। नोट कर लीजिए इसे।